नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग भारतीय राजव्यवस्था से संबंधित प्रश्न करेंगे उत्तर प्रदेश लेखपाल के लिए। दोस्तों, हम लोग का दूसरा वीडियो होगा, अगर आप पहला वीडियो नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लीजिएगा। और आइए हम लोग सबसे पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। सबसे पहला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, भारत के, भारत में, भारत के त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली के, भारत के त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली के सिफारिश किसने की थी, यानी किस समिति ने की थी? ऑप्शन देखिएगा, अशोक राय मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति और option number C G V K Rao समिति और option number D L M Singhvi समिति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? क्वेश्चन एक बार और पढ़िए, भारत में भारत के त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली के सिफारिश किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा option number B Balwant Rai Mehta समिति ने। काफी इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट कर लेंगे कहीं अपने कॉपी पे। उसके बाद से क्वेश्चन नंबर टू को नोट करिएगा। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या है? पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो ऑप्शन देखिएगा दोस्तों, रोजगार बढ़ाना, कृषि उत्पादन बढ़ाना, लोगों की राजनीतिक जागरूकता को बढ़ाना और ऑप्शन नंबर डी लोगों को विकासमूलक प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना। पंचायती राज काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए और इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी लोगों को विकासमूलक प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना। ठीक है, आप इसे नोट करिए। उसके बाद से हम लोग एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखते हैं अगले। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? बच्चों के शोषण से संबंधित है। काफी अच्छा क्वेश्चन है और इस पे आप अलर्ट रहिएगा। ऑप्शन देखिए दोस्तों, अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद उन्नीस, पूरा लिख देते हैं अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद यानी आर्टिकल 24 या अनुच्छेद 24। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 24। और अनुच्छेद क्या है? अस्पृश्यता का अंत है, ठीक है। और अनुच्छेद 19 क्या है? तो स्वतंत्रता का अधिकार है 19 से 22। और अनुच्छेद 23 क्या है? तो अनुच्छेद 23 में दोस्तों मानव दुर मानव दुर्व्यवहार से संबंधित है। और अनुच्छेद क्या है? अनुच्छेद 24 बच्चों के शोषण से क्या है? संबंधित है। तो इस प्रकार हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। आप इसे नोट करिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, question number four. Question number four, भारतीय संविधान के, भारतीय संविधान सभा के प्रथम, प्रथम दिन की अध्यक्षता, भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन की अध्यक्षता, प्रथम दिन की यहाँ पे लिखते हैं साइड में, अध्यक्षता किसने की थी? ऑप्शन देखिए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बी जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, और option number C Sachchidananda Sinha, Sachchidananda Sinha, और ऑप्शन नंबर डी क्या है दोस्तों? भीमराव अंबेडकर, बी आर अंबेडकर। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सच्चिदानंद सिन्हा। ये क्या थे? अस्थायी अध्यक्ष थे। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद क्या थे? अस्थायी अध्यक्ष थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन नंबर फाइव को देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करता है?
निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करता है? किसकी नियुक्ति करता है? ऑप्शन देखिए, ऑप्शन देखिए, भारत का महान्यायवादी, बी देखिए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, और ऑप्शन नंबर सी एक राज्य का, एक राज्य का राज्यपाल, और ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन एक बार और पढ़िए आप। निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करता है? भारत का महान्यायवादी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, एक राज्य का राज्यपाल और ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उपयुक्त सभी, यानी भारत का महान्यायवादी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक एवं एक राज्य का राज्यपाल, इन सभी को नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति को राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। आप इसे नोट कर सकते हैं। उसके बाद से हम लोग अगले क्वेश्चन को देखेंगे। Question number six, question number six, Bharat का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ। भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ यानी कब? ऑप्शन में देखिए, 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, फरवरी 11 फरवरी 1948, 11 फरवरी 1948 और ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं, यानी इनमें से किसी भी डेट में नहीं, कोई नहीं। देखिएगा भारत का संविधान पूर्ण रूप से कब तैयार हुआ, तो याद रखेंगे दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसी दो डेट में आपको कंफ्यूजन होता है। और 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था, तो लागू हो गया था। राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी। 11 फरवरी से कोई मतलब ही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन, Question number seven, question number seven, Bharat के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन देखिए, ऑप्शन देखिए, वित्त मंत्री, वित्त मंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष और योजना आयोग अध्यक्ष, योजना आयोग अध्यक्ष। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी राष्ट्रपति के द्वारा क्या किया जाता है, नियुक्ति की जाती है। और अभी पिछले वाले क्वेश्चन में आपको बताएँ कि एक राज्य के राज्यपाल, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। आइए क्वेश्चन नंबर आठ पर, क्वेश्चन नंबर आठ पर आइए और देखिए क्या कैसा क्वेश्चन है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर आठ को देखिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आठ, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से कौन सा भिन्न वर्ग में आता है? भारतीय संविधान के भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से निम्नलिखित अनुच्छेदों में से अनुच्छेदों अनुच्छेदों में से कौन भिन्न वर्ग में आता है? ऑप्शन में क्या दिया है? ऑप्शन में देखिए अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सोलह और उन्नीस। अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, और अनुच्छेद 16 और अनुच्छेद 19। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा भिन्न वर्ग में आता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, शायद आप कर सकते हैं इसको बहुत आसानी से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी भिन्न कौन है? तो भिन्न है आपका अनुच्छेद 19। क्यों? तो 14 से 18 तक, अनुच्छेद 14 से 18 तक, अनुच्छेद 14 से 18 तक क्या है आपका? समता का अधिकार है, समता का अधिकार। और अनुच्छेद 19 से 22 क्या है? 19 से 22, सॉरी, अनुच्छेद 19 से 22 क्या है आपका? तो स्वतंत्रता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार। तो 14, 15, 14 से लेकर 18 तक, ये तो 16 तक दिया है, इसके मतलब क्या है? समता का अधिकार है। और जैसे हटा 18 तक तो दिया है समता का अधिकार, 19 क्या है? 19 से 22 स्वतंत्रता का अधिकार है। तो सबसे भिन्न क्या है इसमें? तो भिन्न है आपका अनुच्छेद 19, यानी ऑप्शन नंबर डी। नोट कर लीजिए इसको। इस तरह से भी क्वेश्चन आपसे पूछ, पूछा जा सकता है और आपको पूरा अनुच्छेद याद होना चाहिए। मूल जो आपका मूल अधिकार का जो अनुच्छेद है इसमें क्या है, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार किसमें है, ये सब आपको याद होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 9 देखिएगा आप। क्वेश्चन नंबर 9, संविधान के किस अनुच्छेद, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? धन विधेयक को परिभाषित किया गया है, परिभाषित किया गया है। ऑप्शन देखिएगा, 109, 110, 111 और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 110। ठीक है, और दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग इतना ही क्वेश्चन को रखते हैं और बाकी और क्वेश्चन हम लोग अगले वीडियो में करेंगे। ठीक है दोस्तों, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।